पावर्ड बाय मंगलदीप, प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी। सेंसोडेंट के टूथ का करंट गॉन तो लाइफ का करंट ऑन। एंड सनराइज मसाला, स्वाद बिहार का।
अब रुख करते हैं बिहार का। बिहार में सबसे पहले बक्सर की सीट जहां पे मिथिलेश तिवारी मजबूत दिख रहे हैं आरजेडी के सुधाकर सिंह के मुकाबले। काराकाट की सीट जहां पे उपेंद्र कुशवाहा और पवन सिंह हारते नजर आ रहे हैं exit poll के मुकाबले, और माले के राजा राम सिंह मजबूत दिख रहे हैं। सीवान में हिना शहाब और अवध बिहारी चौधरी, ये निर्दलीय और राजद कैंडिडेट कमजोर दिख रहे हैं, और जेडीयू की विजय लक्ष्मी देवी मजबूत दिख रही हैं। गया में जीतन राम मांझी मजबूत दिख रहे हैं राजद के सर्वजीत के मुकाबले। पटना साहिब की बात करें तो रविशंकर प्रसाद अंशुल अभिजीत के मुकाबले मजबूत हैं। पाटलिपुत्र की बात करें तो रामकृपाल यादव के मुकाबले लालू प्रसाद यादव की बेटी Misa Bharti मजबूत नजर आ रही हैं। थोड़ा वो टीवी वाले अंदाज में कहूं तो इस वक्त की बड़ी खबर, ये चार तारीख को भी खूब कहूंगा जब ऐसी ब्रेकिंग आएगी। तो लालू यादव की बेटी exit poll के मुताबिक पाटलिपुत्र में Misa Bharti मजबूत नजर आ रही है रामकृपाल यादव के मुकाबले, लेकिन लालू यादव की दूसरी बेटी रोहिणी आचार्य सारण में राजीव प्रताप रूडी से पिछड़ती दिख रही हैं। पश्चिमी चंपारण की बात करें तो बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष और सिटिंग सांसद संजय जायसवाल आगे दिख रहे हैं वीआईपी के राजेश कुमार के मदन, कांग्रेस के मदन मोहन तिवारी के मुकाबले। पूर्वी चंपारण की बात करें तो पूर्व मंत्री राधा मोहन सिंह सिटिंग सांसद हैं, ये आगे दिख रहे हैं। राजेश कुमार हैं वीआईपी पार्टी के, उनके मुकाबले। हाजीपुर की बात करें तो चिराग पासवान आगे दिख रहे हैं राजद के शिवचंद्र राम के मुकाबले। समस्तीपुर में अशोक चौधरी की बेटी शाम्भी शांभवी चौधरी एलजेपी की आगे दिख रही, कांग्रेस के सनी हजारी के सामने। भाजपा के नित्यानंद राय आगे दिख रहे हैं उजियारपुर में राजद के आलोक मेहता के मुकाबले। Giriraj Singh अवधेश राय के मुकाबले मजबूत दिख रहे हैं, लेकिन मुंगेर में आरजेडी की कुमारी अनीता आगे दिख रही हैं जेडीयू के लल्लन सिंह के मुकाबले। ये एक पाटलिपुत्र को मार्क करिए, एक आप मार्क करिए मुंगेर को। पूर्णिया में पप्पू यादव मजबूत दिख रहे हैं, ये एक महत्वपूर्ण exit poll है जिसमें पप्पू यादव को बढ़त दिख रही है राजद की बीमा भारती और जेडीयू के संतोष कुशवाहा के मुकाबले। इस exit poll में एक्सिस My India के किशनगंज की बात करें तो मोहम्मद जावेद मजबूत दिख रहे हैं कांग्रेस के मुजाहिद अलीम आलम जेडीयू के मुकाबले। हमने आपको तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह और एक तेरह, चौदह, पंद्रह सीटों का बता दिया। संदीप जी जरा आपकी एक त्वरित टिप्पणी लेंगे इस पर।
सबसे पहले शुरू करते हैं बक्सर से। बक्सर को लेकर बहुत वहापोह में थी बीजेपी। बाबा अश्विनी चौबे का, बाबा के नाम से बुलाते हैं वहाँ के लोग उनको, बाबा अश्विनी चौबे का टिकट काटना, फिर मिथिलेश तिवारी को टिकट देना जो वहाँ के लोकल नहीं है, और इसी बीच आनंद मिश्र का निर्दलीय चुनाव लड़ जाना, तो कई मतलब बीजेपी काफ़ी टेंशन में थी। लेकिन जिस तरह का प्रोजेक्शन हमारे India Today my Axis exit poll में भी है, तो वो दिख रहा है। आनंद मिश्रा उतनी मजबूती से शायद चुनाव नहीं लड़ पा रहे हैं, इसलिए मिथिलेश तिवारी मजबूत विकेट पर हैं। हालांकि ये मान के चला जा रहा था कि अगर वोट कटते हैं मिथिलेश तिवारी के तो सुधाकर सिंह आरजेडी के टिकट निकाल सकते हैं।
जी जी।
फिर आते हैं तेजी से, हाँ, काराकाट, काराकाट में राजा राम सिंह मजबूत दिख रहे हैं और वजह सिर्फ पवन सिंह, पावर स्टार पवन सिंह है।
संदीप जी, थोड़ा समय का है तो हम लोग एक एक दो दो वाक्य, हाँ
पवन सिंह वोट लिए, उन्होंने काट लिए, जो मेली राजपूत समुदाय के वोट जो उपेंद्र कुशवाहा के लिए गारंटीड माने जा रहे थे एक वक्त पे।
वोट काट लिए उन्होंने उपेंद्र कुशवाहा के।
फिर आते हैं सिवान वाली सीट। सिवान वाली सीट में भी वही हुआ है, हिना शहाब का निर्दलीय चुनाव लड़ जाना, आरजेडी से लगातार तीन बार हारने के बाद निर्दलीय लड़ जाना और निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं, तो यादव और मुस्लिम वोट में, में मुख्यतः मुस्लिम वोट पे जो कटौती होगी वो नुकसान अवध बिहारी चौधरी को होगा और इसका फायदा विजय लक्ष्मी जी को मिल सकता है सिवान वाली सीट पे। गया वाली सीट जीतनराम मांझी उम्मीद के मुताबिक स्ट्रांग कैंडिडेट हैं, मुसहर समुदाय से आता तो प्रेडिक्टेबल है।
हाँ, पटना साहेब, रविशंकर प्रसाद, ये सब तो प्रेडिक्टेबल है।
अब आते हैं पाट, पाटलिपुत्र।
पाटलिपुत्र
पाटलिपुत्र वाली सीट में है कि पिछली दो चुनाव जो Misa Bharti हारी हैं, दोनों में मार्जिन 35 से चालीस हजार का रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि दोनों लहर में, जो मोदी लहर का चुनाव माना जाता है चौदह और उन्नीस, उसमें भी वो कमजोर विकेट पे बहुत ज्यादा कमजोर स्थिति में नहीं गई है। तो इस बार सब ये मान के चलें कि जिस तरह से तेजस्वी सामने आए हैं, तेजस्वी अब यादव समुदाय को लगने लगा है कि लालू यादव के बाद उनको फिर से एक नेता मिलने लगा है, तो यादव वोटर्स मूव करेंगे। और जो पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र वाली सीट है इसमें यादव समुदाय की बाहुलता है, तो वो नतीजे में मतलब प्रोजेक्शन में भी दिख रहा है कि रामकृपाल यादव काम के मामले में भी कई शिकायतें हैं उनको लेकर ग्राउंड पे, हालांकि वो वोट में कन्वर्ट होता है कि नहीं कन्वर्ट होता है वो देखना होगा। इसलिए यहां पर पाटलिपुत्रा सीट में Misa Bharti मजबूत नजर आती है। सारण वाली सीट में हम लोग राजीव प्रताप रूडी से मिले थे और हमें भी जब हम ग्राउंड पे थे तो हम बातचीत के दौरान ये फील हो रहा था कि यहाँ ऐसा तो नहीं कि यदुवंशी बनाम रघुवंशी हो गया है, और कुछ ऐसा हुआ भी वहाँ चुनाव के बाद भी माहौल खराब हुए, हत्या हुई, गोलीबारी हुई। इसके बाद अभी स्थिति नॉर्मल है, लेकिन वो पोलराइज्ड चुनाव था, लालू यादव खुद ही सारण में मौजूद रहे रोहिणी आचार्य के लिए, तो ये दिखता है आपको।
जी जी,
पश्चिमी चंपारण और पूर्वी चंपारण एक्सपेक्टेड लाइन प्रिडिक्टेबल है।
ये बहुत प्रेडिक्टेबल है, हाजीपुर भी प्रेडिक्टेबल है, समस्तीपुर भी है। ये बताइए
समस्तीपुर मजेदार चुनाव है, ये नीतीश के दो मंत्रियों के बीच की चुनाव है।
जी।
महेश्वर हजारी के लड़के सनी हजारे कांग्रेस से चुनाव लड़ रहे हैं, जो जनसंपर्क मंत्री है बिहार सरकार में, और शांभवी चौधरी एलजेपी की टिकट पे अशोक चौधरी की बेटी हैं।
हम्म, मुंगेर का बताइए, लल्लन सिंह का चुनाव फंस गया है।
तो ये मजेदार चुनाव है, लेकिन जो हमारा प्रोजेक्शन है उससे तो लगता है कि अनंत सिंह को बाहर निकालना पूरी तरह से काम नहीं किया है। वही अनंत सिंह जिस
अरे तो सिर्फ एक ही सीट से थोड़ी ना चुनाव मुकामा, एक ही सीट है ना विधानसभा का।
ना ये, ये एक्चुअली क्या है कि आप पूरे बिहार के चुनाव में जब आप आते हैं, तेरह मई वाले जो चुनाव है जिसमें मुंगेर में चुनाव हुआ और बेगूसराय में चुनाव था, लोग कहते हैं कि पहली बार आपको भनक मिलती है अगड़ा बनाम पिछड़ा चुनाव हो रहा है, क्योंकि अशोक महतो पिछड़ अशोक महतो की पत्नी है अनीता देवी, अशोक महतो खरमास में शादी करते हैं सिर्फ टिकट के लिए। सब कहते हैं कि ये उनको इशारा दिया गया था कि आप चुनाव तो लड़ नहीं सकते हैं, आप शादी कर लीजिए, आपको चुनाव लड़वा देंगे आपकी पत्नी को, और वही हुआ।
जी।
और अगना बनाम पिछड़ा लड़ाई यहां देखने को मिल रहा है और संभवतः भूमिहार समुदाय में नाराजगी की बात ललन सिंह को लेकर है, तो इसलिए यहां पर वो मुश्किल विकेट है,
वो भी है और भाजपा काडर के अंदर भी लल्लन सिंह के आरजेडी प्रेम को लेके पर्याप्त नाराजगी है, तो कई नाराजगियों का संयुग्मन हो सकता है।
नाराजगी है, हो सकता है।
पूर्णिया में पप्पू यादव ने बढ़िया मोमेंटम बिल्ड किया है और इसलिए वो संतोष कुशवाहा के सामने फाइट में है और exit poll के मुताबिक बढ़त भी दिख रही है। आ, जी जी बिल्कुल Giriraj Singh मज़बूत स्थिति में है एक्सपेक्टेड लाइन पे, इसलिए हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं।
Giriraj Singh मज़बूत दिख रहे हैं इसमें। हाँ Giriraj Giriraj Singh मज़बूत है। एक्सपेक्टेड लाइन पे है, लेकिन मार्जिन कम होने का।
चलिए अब बिहार से रुख करते हैं बंगाल का। हमारे साथी सिद्धांत मोहन आ गए हैं, हमारे इन हाउस बंगाल एक्सपर्ट हैं। कई उलटफेर दिख रहे हैं बंगाल में और कई चर्चित नाम चुनाव हारते भी दिख रहे हैं। तो गौर फरमाइएगा जरा, जिनकी बंगाल में दिलचस्पी, भैया टाइटल में भी बंगाल ले आना। दर्पण जी, बताना पड़ता है बीच बीच में कि टाइटल में क्या डालो ताकि दर्शकों की उत्सुकता रहे। सब कुछ लाइव हो रहा है आज आपके सामने। बहरहाल कूच बिहार की सीट, बीजेपी के निशीथ प्रमाणिक की सीट, और वो फिर से चुनाव जीतते दिख रहे हैं exit poll में। बहरामपुर, अधीर रंजन चौधरी कांग्रेस के मुखर वक्ता, Lok Sabha में कांग्रेस के नेता चुनाव हारते दिख रहे हैं exit poll में, और यहां से टीएमसी के यूसुफ पठान मजबूत दिख रहे हैं exit poll में। कृष्णानगर की सीट महुआ मोइत्रा टीएमसी की चर्चित सांसद निष्कासित भी हुई और वो चुनाव हारती दिख रही हैं बीजेपी की अमृता राय के मुकाबले। आसनसोल से बीजेपी के एस एस अहलुवालिया जीतते दिख रहे हैं और शत्रुघ्न सिन्हा भी हारते दिख रहे हैं। अधीर रंजन चौधरी हारते दिख रहे हैं, महुआ मोइत्रा हारती दिख रही हैं, शत्रुघ्न सिन्हा हारते दिख रहे हैं। हुगली में लॉकेट चटर्जी सिटिंग सांसद हैं और फिर से जीतती दिख रही हैं। तामलुक में अभिजीत गंगोपाध्याय, ये वही हैं, जज साहब हैं।
जी जज साहब।
हाँ, जज साहब ये जीतते दिख रहे हैं, जज थे, रिटायरमेंट के बाद बीजेपी ज्वाइन की। टीएमसी के देव, देवांशु भट्टाचार्य के मुकाबले। डायमंड हार्डर्स हार्बर से लेकिन अभिषेक बनर्जी चुनाव जीतते दिख रहे हैं टीएमसी के। बशीरहाट से बीजेपी की रेखा पात्रा के मुकाबले हाजी नूरुल इस्लाम चुनाव जीतते दिख रहे हैं। ये हमने आपको छह आठ सीटों का आंकड़ा बताया। अगर आप और सीटों का आंकड़ा चाहते हैं कमेंट बॉक्स में लिखें। जरा टिप्पणी बताइए।
मैं बहुत बेस मैं बेसिक बेसिक चीज़ शुरू करूंगा।
अधीर, महुआ, शत्रुघ्न सिन्हा।
अधीर की सीट पे आता हूं। जब अधीर रंजन चौधरी की सीट पे टीएमसी ने यूसुफ पठान को उतारा था, क्रिकेटर यूसुफ पठान को उतारा था, तो ये कहा गया कि वोट काटने आ रहे हैं, क्योंकि मुर्शिदाबाद मालदा वाला जो इलाका है वो मुस्लिम बहुल इलाका है। अगर यूसुफ पठान सीटें काट जाएंगे, टिकट वोट काट जाएंगे अगर मुस्लिम मुसलमानों की, तो अधीर रंजन चौधरी को नुकसान होगा, यूसुफ खुद तो नहीं जीतेंगे और इन दोनों की लड़ाई के चक्कर में तीसरे को फ़ायदा होगा। इस तरह की बात समझ में आई। अब आगे चलते हुए चुनाव जब आगे बढ़ता है तो यूसुफ पठान ने चुनाव लड़ा बहुत अच्छा। ये कहा गया है कि यूसुफ पठान ने चुनाव अपना मैनेज किया और ख़ासकर अधीर रंजन चौधरी और ममता बनर्जी के बीच में जो लॉक ऑन हुआ ना, दोनों के बीच में जो रंजिश सामने आई, पॉलिटिकल रंजिश जो सामने आई, और अधीर रंजन चौधरी की वजह से ही ममता बनर्जी इंडिया अलायंस में शामिल नहीं हुई, ऐसी खबरें चली जब, तो इससे इस लड़ाई को थोड़ा और एज मिला। इस इस पूरे इशू को टीएमसी ने खासकर बहरामपुर इलाके में इस तरह से फील्ड किया कि भाई देखिए हम आपके बीच में राजनीति करने आए हैं और हम आपके बीच में ही रहेंगे और एक सीट वाले को क्या जितवा रहे हैं जिसकी पूरी बंगाल में एक सीट आएगी, इस तरह क्यों जितवा रहे हैं, इस तरह के नैरेटिव चलते हुए सुनाई दिए बंगाल में। तो बहरामपुर में कम से कम ये फैक्टर काम करता है। अगर यूसुफ पठान जीतते हैं, आई रिपीट ये exit poll है, एग्जैक्ट रिजल्ट नहीं है, इसमें बुलेट फेयर हो भी सकता है, तो अगर यूसुफ पठान जीतते हैं, जीत भी जाते हैं तो इस एक बड़े फैक्टर की वजह से वो जीतेंगे। और साथ ही अगर मुस्लिम वोट्स का एक प्रॉपर कंसोलिडेशन होता है उस सीट पर तो, क्योंकि वेस्ट बंगाल देश के का एक, देश के उन एकाध राज्यों में से ही है जहां पे पूरे देश के मुकाबले सबसे अधिक प्रतिशत में वोटिंग हुई है, सबसे अधिक वोटिंग गिरी है। जहां देश में 50 से पैंसठ परसेंट के बीच में वोटिंग हो रही है, वहीं बंगाल में 70 परसेंट के ऊपर यूजुअली वोटिंग गिर रही है, 60 परसेंट के ऊपर यूजुअली वोटिंग गिर रही है। तो कंसोलिडेशन पे रिजल्ट डिपेंड करता है। कृष्णानगर पे आते हैं, महुआ मोइत्रा बनाम अमृता राय की सीट। महुआ मोइत्रा का चुनाव डे वन से हम लोगों को काफ़ी टेढ़ा और फंसा हुआ लग रहा था, क्योंकि जब टीएमसी ने अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी की तो उसमें महुआ मोइत्रा का नाम नहीं था। और एक लंबे वक्त तक, चूंकि पांचवें फेज में अगर मैं गलत नहीं हूं तो पांचवें फेज में कृष्णानगर में पोलिंग थी और लंबे वक्त तक ममता बनर्जी खुद इस सीट पर चुनाव प्रचार करने नहीं गई, बंगाल की सीएम ममता बनर्जी नहीं गई थी चुनाव प्रचार करने। और आखिरी के कुछ वक्त में ममता बनर्जी सामने आती हैं, फिर उनकी और महुआ मोइत्रा के डांस करती तस्वीरें सामने आती हैं। इस तरह की चर्चाएं सुनाई दी और कि महुआ मोइत्रा की वजह से उनका निष्कासन हुआ और उसकी वजह से टीएमसी को जो बदनामी झेलनी पड़ी और खासकर अभी भी उन पर ईडी और सीबीआई वगैरह का का क्या चाबुक जो लगा हुआ है कचगंज, तो हाँ जी
जी जी, चार तारीख को जब नतीजे आ जाएंगे तब सिद्धांत जी इस पे और विस्तार से बात करेंगे। और किसी सीट पे आपकी थोड़ी टिप्पणी?
जी, मैं आसनसोल पे टिप्पणी करूंगा। आसनसोल का चुनाव मैं exit poll पे बहुत स्ट्रांग नजर आ रहा है, लेकिन ये कहूंगा आसनसोल का चुनाव फंसा हुआ है क्योंकि वहां पर हिंदी भाषियों की और खासकर बिहार से होकर जो बंगाल में लोग आते हैं उनकी संख्या बहुत ज्यादा है। बहुत टेढ़ा चुनाव है शत्रुघ्न सिन्हा का, वो हार भी सकते हैं लेकिन जीत भी सकते हैं, किसी भी धार नाव, किसी भी करवट नाव पलट सकती है। मैं बशीरहाट का जिक्र करूंगा। बशीरहाट जहां पे जो संदेश खाली वाला इलाका है, रेखा पात्रा का कैंडिडेचर बहुत चर्चा में रहा, लेकिन चुनाव उतना चर्चित नहीं रहा क्योंकि हाजी नूरुल इस्लाम जो है वो टीएमसी के पुराने नेता हैं और वहां पे उस एरिया की जो भेड़ी वाली पॉलिटिक्स है उस पर काफी पकड़ है उनकी।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सिद्धांत मोहन। अब रुख करते हैं राजस्थान का। राजस्थान में आप दर्शकों ने जिन सीटों के नाम लिखे उनके हिसाब से हमने कुछ सीटें चुनी है। झुंझुनू की सीट पर भाजपा के शुभकरण चौधरी मजबूत दिख रहे हैं कांग्रेस के शीशराम ओला के मुकाबले। चुरू में राहुल कस्वां ने जोरदार टक्कर दी है, लेकिन देवेंद्र झाझरिया इस exit poll के मुताबिक एक्सिस My India के मजबूत दिख रहे हैं। नागौर में ज्योति मिर्धा हनुमान बेनीवाल के मुकाबले मजबूत दिख रही हैं। बीकानेर में अर्जुन राम मेघवाल बीजेपी के मजबूत दिख रहे हैं कांग्रेस के गोविंद राम मेघवाल के मुकाबले। जोधपुर में गजेंद्र शेखावत मजबूत दिख रहे हैं करण सिंह उचियारड़ा के मुकाबले। बाड़मेर में निर्दलीय रविंदर भाटी मजबूत दिख रहे हैं उम्मेदा राम बेनीवाल और कैलाश चौधरी, ये कांग्रेस और बीजेपी कैंडिडेट हैं इनके मुकाबले। जालौर में लुम्बा राम चौधरी मजबूत दिख रहे हैं वैभव गहलोत के मुकाबले।
और कोटा में ओम बिरला मजबूत दिख रहे हैं प्रहलाद गुंजल के मुकाबले। अगर और किसी राजस्थान की सीट पर आप exit poll का आंकड़ा जानना चाहें तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सहमत या सहमति भी कमेंट बॉक्स में दर्ज करते चलें। exit poll ही हैं, चार को नतीजे आएंगे। गुजरात की बात करें तो एक अमित शाह, मनसुख मंडाविया, पुरुषोत्तम रूपाला, ये गांधीनगर, पोरबंदर, राजकोट से और नवसारी से सी आर पाटिल, ये चारों ही बीजेपी के कद्दावर नेता मजबूत स्थिति में दिख रहे हैं। और भरूच से भी आम आदमी पार्टी के चैतर वसावा का बहुत जिक्र था, लेकिन मनसुख भाई वसावा बीजेपी के मजबूत दिख रहे हैं। अब रुख करते हैं मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश में एक रतलाम की सीट पर चर्चा थी, लेकिन कांतिलाल भूरिया कांग्रेस के मुकाबले भाजपा के अनीता चौहान मजबूत दिख रही हैं। राजगढ़ में दिग्विजय सिंह चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन उनके मुकाबले भाजपा के रोडमल नागर मजबूत दिख रहे हैं। इंदौर में शंकर लालवानी बीजेपी के मजबूत हैं नोटा के मुकाबले। आलोक शर्मा भोपाल में भाजपा के मजबूत कैंडिडेट हैं, मजबूती है कांग्रेस के अरुण श्रीवास्तव के मुकाबले। विदिशा में शिवराज सिंह चौहान आगे दिख रहे हैं। गुना में ज्योतिरादित्य सिंधिया आगे दिख रहे हैं कांग्रेस के राव यादवेंद्र सिंह के मुकाबले। छिंदवाड़ा में नकुल कमलनाथ भाजपा के बंटी विवेक साहू के मुकाबले पिछड़ रहे हैं, यानी कांग्रेस छिंदवाड़ा की सीट भी गंवा सकती है। नकुलनाथ चुनाव हार सकते हैं छिंदवाड़ा से। मंडला में फग्गन कुलस्ते जीतते दिख रहे हैं कांग्रेस के ओमकार मरकाम के मुकाबले। खजुराहो में वीडी शर्मा जीतते दिख रहे हैं। ये स्थिति है, यानी जो इनका गढ़ था वो ढहता दिख रहा है। अब छत्तीसगढ़ की बात करें, कोरबा में ज्योत्सना महंत कांग्रेस के मुकाबले सरोज पांडे भाजपा की जीतती दिख रही है। राजनांदगांव में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हारते दिख रहे हैं बीजेपी के संतोष पांडे के मुकाबले, और रायपुर में भी बीजेपी के बृजमोहन अग्रवाल जीतते दिख रहे हैं कांग्रेस के विकास उपाध्याय के मुकाबले। अब महाराष्ट्र की बात करते हैं। पीयूष गोयल चुनाव जीतते दिख रहे हैं मुंबई नॉर्थ से, उज्जवल निकम मुंबई नॉर्थ सेंट्रल से, कल्याण से श्रीकांत शिंदे ये शिवसेना कैंडिडेट हैं और मौजूदा मुख्यमंत्री के बेटे हैं। बारामती की सीट पवार फैमिली पॉलिटिक्स वाली सीट और उत्तराधिकार की सीट, यहाँ पे एनसीपी शरद पवार खेमे की सुप्रिया सुले मजबूत दिख रही हैं एनसीपी अजित पवार खेमे की सुनेत्रा पवार के मुकाबले। सुप्रिया सुले को exit poll में बढ़त दिख रही है। औरंगाबाद की बात करें, इम्तियाज जलील यहाँ से एआईएमआईएम के सांसद जीते थे और उनके सामने संदीपन भुमरे हैं शिवसेना के, शिवसेना के शिंदे गुट के, और वो मजबूत दिख रहे हैं। बीड में पंकजा मुंडे मजबूत हैं, हातकणंगले में धैर्यशील माने शिवसेना के मजबूत हैं। जब मैं शिवसेना कह रहा हूं तो तात्पर्य उद्धव वाली पार्टी से है। सोलापुर में कांग्रेस की प्रणीति शिंदे मजबूत हैं भाजपा के राम सातपुते के मुकाबले। अकोला में भाजपा के अनूप धोत्रे मजबूत हैं प्रकाश अंबेडकर आदि के मुकाबले। अमरावती में नवनीत राणा मजबूत हैं बलवंत वानखेड़े के मुकाबले।
चंद्रपुर में सुधीर मुनगंटीवार कमजोर स्थिति में है कांग्रेस के मुकाबले। नागपुर में नितिन गडकरी मजबूत स्थिति में है। ये महाराष्ट्र का हाल है। कर्नाटक में जिन सीटों की ज्यादा रिक्वेस्ट आई बता रहे हैं, बेंगलुरु दक्षिण में तेजस्वी सूर्या जीतते दिख रहे हैं, हासन में प्रज्वल रेवन्ना। तिरुवनंतपुरम की बात करें अगर केरल में तो वहां राजीव चंद्रशेखर शशि थरूर को हरा सकते हैं। सीपीआई के पन्नियन रविंद्रन और कांग्रेस के शशि थरूर को राजीव चंद्रशेखर हरा सकते हैं exit poll के मुताबिक। वायनाड में सीपीआई की एनी राजा को कांग्रेस के राहुल गांधी हरा सकते हैं, जीतते दिख रहे हैं। त्रिशूर में बीजेपी के सुरेश गोपी जीतते दिख रहे हैं, वीएस सुनील कुमार सीपीआई और के मुरलीधरन कांग्रेस के मुकाबले। तमिलनाडु की बात करें तो बीजेपी के कई कद्दावर नेता यहां हारते दिख रहे हैं। आरसी पॉल कनगराज चेन्नई नॉर्थ से, विनोद पी सेल्वम चेन्नई सेंट्रल से, चेन्नई साउथ से तमिलसाई सुंदरराजन, ये सब पिछड़ते दिख रहे हैं। कोयम्बटूर से के अन्नामलाई भी डीएमके के गणपति राजकुमार के मुकाबले पिछड़ते दिख रहे हैं, यानी गणपति राजकुमार के चुनाव जीतने की संभावना ज़्यादा है। नीलगिरी में भी एल मुरुगन पिछड़ते दिख रहे हैं डीएमके के राजा के मुकाबले। कन्याकुमारी में भी पी राधाकृष्णन, विजय कुमार वसंत कांग्रेस के मुकाबले पिछड़ते दिख रहे हैं, यानी तमिलनाडु में ज़्यादातर बड़े नेताओं के लिए स्थिति अच्छी नहीं है। तेलंगाना की बात करें, हैदराबाद में असदुद्दीन ओवैसी जीतते दिख रहे हैं बीजेपी की माधवी लता के मुकाबले। आंध्र प्रदेश में कड़प्पा में टीडीपी के भूपेश रेड्डी के मुकाबले वाईएसआरसीपी के अविनाश रेड्डी जीतते दिख रहे हैं। उड़ीसा की बात करें, भुवनेश्वर से अपराजिता सारंगी, पुरी से संबित पात्रा, संबलपुर से धर्मेंद्र प्रधान चुनाव जीतते दिख रहे हैं। ये बीजेपी के तीन बड़े नेता हैं और तीनों ही बीजेडी को पछाड़ते हुए दिख रहे हैं। झारखंड की बात करें तो गोड्डा से निशिकांत दुबे, दुमका से सीता सोरेन और कोडरमा से गीता देवी, अन्नपूर्णा देवी लिखा हुआ है भैया इसमें, हाँ, ये चुनाव जीतते दिख रहे हैं बीजेपी के। और खूंटी से लेकिन अर्जुन मुंडा का चुनाव फंसा हुआ है, वो कांग्रेस की कालीचरण मुंडा से पिछड़ते नजर आ रहे हैं। हजारीबाग में भी बीजेपी के मनीष जायसवाल जीतते दिख रहे हैं। बिहार का हाल हमने आपको बताया ही विस्तार से। असम में जिन सीटों को लेकर ज़्यादा क्यूरियोसिटी आई बता देते हैं। जोरहाट से गौरव गोगोई हारते दिख रहे हैं, भाजपा के तपन गोगोई जीतते दिख रहे हैं। धुबरी से बदरुद्दीन अजमल हारते दिख रहे हैं और कांग्रेस के रकीबुल हुसैन को बढ़त दिख रही है। डिब्रूगढ़ से भाजपा के सर्बानंद सोनोवाल को और नौगांव से कांग्रेस के प्रद्युत बोरदोलोई को बढ़त दिख रही है। अरुणाचल की बात करें तो वहाँ पे तापिर गांव को बढ़त दिख रही है। ये वो सीटें हैं जिनके, जिनको लेके सबसे ज़्यादा कमेंट्स आए। अगर अभी भी आपकी किसी सीट को लेके उत्सुकता है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, हमारी टीम कोशिश करेगी कि कल एक और लाइव करे और उन सीटों का भी exit poll बताए। आप धैर्य से हमारे साथ जुड़े रहे, बहुत बहुत शुक्रिया। तीन तारीख को हम आपको दिखाएंगे Lallantop की best of the best election coverage के कुछ अंश और न्यूज रूम के सभी रिपोर्टर साथियों के साथ करेंगे उस कवरेज को लेकर लाइव।
और आपको अपना काउंटिंग डे का जो न्यूज़ रूम तैयार हो रहा है उसकी भी पहली झलक दिखाएंगे। और 4 जून को सुबह से हम आपको बताएंगे रुझान और चुनाव परिणाम, इलेक्शन कमीशन के मुताबिक, स्थानीय रिपोर्टर्स के मुताबिक क्या आंकड़े हैं, किस चरण में किसको बाजी हाथ लग रही, कौन सी विधानसभा में कौन आगे है। याद रखिए, Lallantop पर अगर आप चुनावी नतीजे देखेंगे तो न सिर्फ नतीजे पता चलेंगे बल्कि आपको उनका वो विश्लेषण भी पता चलेगा जो ज़मीन पर भटकने वाले रिपोर्टर्स के जरिए, क्योंकि Lallantop वो इकलौता है। This I am saying very proudly, बहुत गर्व के साथ कह रहा हूँ, Lallantop हिंदी का वो इकलौता डिजिटल नेटवर्क है जिसके रिपोर्टर्स ने भाषा के भेद से या भाषा की प्राथमिकता से परे जाकर जम्मू कश्मीर से लेकर तमिलनाडु और कन्याकुमारी तक और असम और सिक्किम से लेके बिल्कुल पूर्वोत्तर के राज्यों से लेके बंगाल, उड़ीसा से लेके गुजरात और महाराष्ट्र तक विस्तार से चुनाव को कवर किया है। हम ये कवरेज कर पाए क्योंकि आपका निरंतर स्नेह, आपकी आलोचना, आपकी शाबाशी, आपका समर्थन कमेंट बॉक्स में, ईमेल्स में हमें मिलता है, आपके व्यूज़ मिलते हैं। आप सब यूं ही अपना साथ बनाए रखें। 3 और 4 जून को भी Lallantop पर आम चुनाव से जुड़ी कवरेज जारी रहेगी। आप बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत शुक्रिया। इतवार का रोज़ है, आपने इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और जो परिवारजन आपसे भ्रकुटी तानते हैं कि बताइए संडे के दिन भी स्क्रीन पर लगे हुए हैं, Lallantop देख रहे हैं, उन परिवारजनों को भी मेरा प्रणाम। शुक्रिया, शुभ रात्रि।